ये है lawn mower, पेट्रोल से चलने वाली मशीन जो कि घास काटने में काम आती है। इस मशीन में अगर स्टार्टिंग प्रॉब्लम आ रहा है या स्टार्ट होते ही बंद हो जा रहा है तो आपको सबसे पहले स्पार्क प्लग चेक करना है। स्पार्क प्लग में करंट आना चाहिए। इस मशीन का स्पार्क प्लग जो है उसमें करंट आ रहा है बट प्रॉपर नहीं आ रहा है, इसके कारण से मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है। मैंने दूसरा स्पार्क प्लग लगा कर देखा तो वो स्टार्ट हो गया। आप इस स्पार्क प्लग को आपको चेंज कर देना है, दूसरा स्पार्क प्लग को लगाना है। यहाँ पर इंजन को ऑयल चेक करना है। ये जो आप गेज देख रहे हैं, ये आपको गेज दिख रहा होगा, इससे ज़्यादा मोबिल नहीं होना चाहिए, इससे ज़्यादा रहेगा तो दिक्कत करेगा। इंजन ऑयल ज़्यादा नहीं होना चाहिए मशीन में। ये है पेट्रोल टैंक, इसको भी खोलकर आपको देखना है, इसमें पानी नहीं होना चाहिए। अगर पानी होगा तो स्टार्टिंग में दिक्कत आएगा। पेट्रोल टैंक यहाँ पर लगा हुआ है, यहाँ पर एक फिल्टर होता है, उसको खोलकर भी आपको सफाई करना है। ये है कार्बोरेटर, कार्बोरेटर को भी खोलकर पूरा सफाई करना है। इसमें भी डस्ट आने के कारण मशीन स्टार्ट नहीं होता है। गैसकेट देख रहे हैं जैसा कि आप लगा हुआ है, इस तरह से ऐसा लगा हुआ होना चाहिए। ये है गवर्नर स्प्रिंग, अगर आपका ख़राब है तो इसका गवर्नर स्प्रिंग चेंज कर दें।